आपस में ही गुटबाजी हो रही और रैकेट खेल के चल दे रहे हैं। कौन से विधायक ने यहाँ एक भी बार सदन में मुद्दा उठाया उसके लिए, युवाओं के लिए कि रोज़गार नहीं है।
व्यवस्था चल रही है लेकिन
सिंह जी ने भी क्या किया फिर अब रास्ता फास्ता तो यहाँ कुछ बनाया नहीं।
तो दिन भर में लोहाघाट में घूमने के बाद, विधानसभा में ये जानने के बाद कि यहाँ की जनता के मुद्दे क्या है, शाम को हम यहाँ पर पहुँचे जहाँ पर तमाम लोग मौजूद हैं और इनमें से कई चेहरे यहाँ पर जनप्रतिनिधि हैं। तो जितना विकास हुआ है उस विकास को लेकर इन लोगों की क्या राय है और इस विकास के बाद क्या कुछ ऐसे मुद्दे हैं जिन पर सरकार को काम करना चाहिए, उन मुद्दों को लेकर यहाँ हम लोगों से बातचीत करेंगे। तो सबसे पहले आपसे शुरुआत करते हैं, सर नाम आपका?
गोविंद वर्मा, नगर पंचायत अध्यक्ष लोहाघाट।
गोविंद जी, आज हमने दिन भर जनता से यहाँ पर बातचीत की, तमाम क्षेत्रों में हम घूमे और यहाँ की जनता की सबसे बड़ी समस्या जो है वो पलायन की है। तो इस पलायन को लेकर क्या काम किया जा रहा है सरकार की तरफ से, आपके स्तर पर कितना काम किया गया है विकास को लेकर, आप क्या कुछ सोचते हैं कि आपने किया है और आपकी सरकार ने किया है?
काम तो बहुत सारे हैं, प्लान की बात है, प्लान में बचा के रखे हैं, कैसे हमारे पूर्वज कुछ सोच समझ के ही पहाड़ पर आए होंगे, तो हमारी युवा पीढ़ी जो है सब बाहर को पलायन कर रही है।
सर, हमने युवाओं से बातचीत की, उनका कहना था कि रोजगार के अवसर नहीं है, कोई डॉक्टर यहाँ पर क्यों रहना चाहेगा जब यहाँ पर सड़कें नहीं है, यहाँ पर स्कूल नहीं है। अगर उसके बच्चे यहाँ पर पैदा होते हैं तो वो किस स्कूल में अपने बच्चों को पढ़ाए, कहाँ पर शिक्षा व्यवस्था उसके बच्चों को बेहतर मिल पाएगी। तो वो सब चीज़ें अगर नहीं होंगी, जो मूलभूत सुविधाएं आम जनता को मिलनी चाहिए, तो आखिर कोई यहाँ क्यों रहना चाहेगा? पलायन का बड़ा मुद्दा तो यही है, तो इस पर कितना काम हो रहा है?
ना ना, ये गलत कह रही हैं मैडम आप, जो जनता के लिए वो भी गलत कह रही हैं। ऐसा है, इंटर तक की पढ़ाई बहुत अच्छी है यहाँ और कॉलेज भी खुल चुके हैं यहाँ जगह जगह, पाटी देवीधुरा लोहाघाट में खुद कॉलेज है, बहुत बड़ा कॉलेज है, बहुत अच्छे बच्चे पढ़ते भी हैं, बहुत सारी नौकरी जॉब में निकलती भी हैं, जो भी जॉब में निकलता है वो दोबारा पहाड़ को लौट के नहीं आता हो। और रही बात आपने विकास की कहा, विकास आप जनता से पूछ लीजिए कितना विकास हुआ है।
सर, जनता से पूछा हमने, जनता कह रही है विकास नहीं हुआ है। बहुत से लोग हैं जिनमें बहुत रोष है, पेयजल की व्यवस्था नहीं है, ठीक है, अतिक्रमण हो रहा है, उसको लेकर कोई काम नहीं किया जा रहा, एसडीएम डीएम सबका दरवाजा खटखटाया जाता है लेकिन काम नहीं होता है, और आप कह रहे हैं जनता गलत कह रही है।
ऐसा है, अतिक्रमण कहेंगे तो सरकार खुद अतिक्रमण में बैठी हुई है, एस डी एम गोल्ड है खुद अतिक्रमण में है, पीडब्ल्यूडी विभाग है खुद अतिक्रमण में है, स्वास्थ्य विभाग है खुद अतिक्रमण में है, थाना है थाना खुद अतिक्रमण में है, क्योंकि यहाँ की सारी ज़मीन नजूल है। जब तक सरकार मालिकाना हक नहीं देती है तब तक सब हम हर किसी को अतिक्रमण मानेंगे। नगर नगर पालिका बनी है, नगर पालिका का ग्राउंड है, ये बारात घर है, ऊपर ऑफिस बन रहा है, ये भी अतिक्रमण लगा लो आप, सब अतिक्रमण ही है। और जब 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 तक जब तक हाँ हाँ।
चलिए ठीक है, सब अतिक्रमण है। तो वर्तमान विधायक इसके लिए क्या कर रहे हैं, उनका जो रोल है, आपको लगता है कि उस रोल को उन्होंने पूरा किया है अब तक?
ऐसा है, ज़मीन का मामला है, ये हाई कोर्ट में चल रहा है, माननीय हाई कोर्ट में, माननीय हाई कोर्ट में लास्ट डिबेट चलनी थी। जो भी निर्णय आएगा माननीय हाई कोर्ट का जनता के हित में आएगा, यही उम्मीद है हमको। जो भी निर्णय आता है सरकार उसमें फिर निर्णय लेगी कि जनता के हित में क्या निर्णय लिया जाता है, और हमें उम्मीद है कि जनता के हित में निर्णय लिए जाएंगे।
तो यहाँ पर उम्मीद बहुत ज्यादा है। क्या सर, पहले तो आपका नाम?
मैं राजकिशोर शाह, सभासद, नगर पंचायत लोहाघाट में।
आप सहमत हैं इनकी बात से कि जनता, जितना हमने बताया कि ये इतनी इतनी समस्याएं हैं उनमें कहीं ना कहीं जनता भी गलत है और जनता जो कुछ कह रही है वो गलत है, क्या सहमत हैं?
नहीं नहीं, शहर में हाँ सहमत हूँ मैम। यहाँ काफ़ी काम हुआ है शहर में और विधायक जी द्वारा भी काफ़ी काम हुआ है और हमारे नगर पंचायत के चेयरमैन सर के द्वारा भी काफ़ी काम हुआ है। सब रास्ते बन गए हैं, पानी की जो समस्या थी वो हल हो गई है। केवल एक ही समस्या है नजूल भूमि की, वो मामला अभी कोर्ट में चल रहा है और हम आशान्वित हैं आगे के लिए भी अच्छा काम करेंगे और अच्छा काम हुआ है शहर में।
पा, पानी की समस्या कहाँ हल हुई है? लोग रास्तों में बाल्टियां लेकर बैठे हुए थे, वो टैंकर आ रहा है, पानी भर नहीं रहा।
मैम अभी आपदा का टाइम है, अभी पिछले महीने यहाँ बारिश हुई थी, थोड़ा उससे अव्यवस्था चल रही है, लेकिन सब
पहाड़ों में तो आपदा का पहाड़ों में तो आपदा का ही वक्त रहता है।
हुआ था मैम, आया था ना ना हुआ था थोड़ा डिस्टर्ब और सब बढ़िया हो जाएगा, कोई ऐसी बात नहीं है, सब बढ़िया चल रहा है मैम यहाँ।
ठीक है सर, नहीं सड़कें भी बहुत खराब हैं।
और विधायक जी के विधायक जी के द्वारा भी बहुत बढ़िया प्रयास है और यहाँ हमारे क्षेत्र में रोड का जाल बिछ चुका है, बहुत बढ़िया सर। हमारे यहाँ जनप्रतिनिधि दोनों अच्छे हैं काफ़ी, बहुत बढ़िया, हम सहमत हैं।
चलिए ठीक है, यहाँ पर कई लोग बहुत बहुत खुश हैं, लेकिन और लोगों से बातचीत करते हैं। सर नाम आपका?
संजीव कुमार।
संजीव जी, देखिए यहाँ जो विकास के खाके की बात की जा रही है
होते हैं क्योंकि हर किसी का विचार एक सा नहीं होता, सबके अलग अलग होते हैं। जैसे कि हमारे उसमें हम क्षेत्र में का तो हमें पता नहीं, पर हम अपनी सिटी का कह सकते हैं कि हमारे यहाँ काम हुआ है, बहुत ही अच्छा हुआ है।
सर, जिसको पानी नहीं मिल रहा वो पॉलिटिकल पार्टी से कैसे होगा? जिसके घर में लाइट नहीं आ रही, सत्तर साल के अस्सी साल के जो लोग हैं वो कहाँ से पानी के लिए इंतजार करेंगे? दो दो दिन बाद पानी आ रहा है, कहाँ जाएंगे?
हमारे यहाँ बीपीएल से बीपीएल जो परिवार है सिटी के अंदर, सबके घर में अपना जो है खुद का मीटर कनेक्शन है बिजली बिजली का।
तो यानी कि आप बिल्कुल खुश हैं फिलहाल सरकार से। चलिए देखिए यहाँ पर जी
क्योंकि मैम मैं खुद एक बीपीएल परिवार से हूँ, मैं खुद हमारा जो बीपीएल मोहल्ला है यहाँ पे सारकीटोला वार्ड, उसमें जो है नब्बे परसेंट लोग जो है गरीब ही रहते हैं। हम खुद बता सकते हैं कि हम इस टाइम में खुश हैं करके, और बाकी हम विधानसभा का तो नहीं कह सकते कुछ।
ठीक है, ठीक है, तो यहाँ पर लोग जो है उनका कहना है कि वो लोग खुश हैं, लेकिन कितना खुश है वो हमने ग्राउंड पर देखा। अ, सर नाम आपका?
प्रकाश राय।
प्रकाश जी, यहाँ पर जितने जनप्रतिनिधि मौजूद थे सबने कहीं ना कहीं मुस्कान के साथ ये कह दिया कि हम लोग बहुत खुश हैं, लेकिन ये जनप्रतिनिधियों के और जनता के विचारों में इतना फर्क क्यों है? हम ग्राउंड पर देख कर आए हैं, हमने टूटी सड़कें देखी हैं, हमने लोगों को पानी के लिए इंतजार करते हुए देखा है, अतिक्रमण पर लोगों को भड़कते देखा है, गुस्से में देखा है, शिक्षा को लेकर, रोजगार को लेकर लोगों को अपने मुद्दे रखते हुए देखा है। ये बात यहाँ जनप्रतिनिधि क्यों नहीं कहता है?
देखिए, जहाँ तक रोज़गार की बात है, हर किसी व्यक्ति को रोज़गार दे पाना संभव नहीं है। स्वरोजगार भी एक माध्यम है, चाहे वो राज्य सरकार हो चाहे केंद्र सरकार हो, उन सब के द्वारा तमाम प्रकार की योजनाएँ यहाँ चलाई जा रही हैं, लोग उसका लाभ ले रहे हैं। और रही पलायन की बात, पलायन आज वह व्यक्ति करता है जिसको सबसे पहले रोज़गार मिलता है। यदि किसी का लड़का आर्मी में चले जाए या शिक्षक बन जाता है, सबसे पहले वो तराई की तरफ़ पलायन करता है। और रही अतिक्रमण की बात, तो अतिक्रमण इतना ज़्यादा तो यहाँ लोहाघाट में है नहीं, और पानी भी ठीक ही चल रहा है। सड़कें टूटी फूटी इसलिए भी हैं कि मैम एक समय ऐसा था कि गिनी चुनी दस बारह सड़कें होती थी, तो उसमें जो जिला योजना आप जानती होंगी एक फिक्स पैसा होता है, उसमें प्रति वर्ष दो परसेंट चार परसेंट बढ़ता रहता है। तो सड़कों का इतना जाल यहाँ पे जो हमारे स्थानीय विधायक है उनके द्वारा इतनी सड़कें काट दी गई हैं, हमारे जिला पंचायत में अध्यक्ष जी द्वारा इतनी सड़कें काट दी गई हैं कि हाँ ज़रूर पक्की नहीं है सड़कें, लेकिन सड़कों का काफ़ी जाल यहाँ बिछा हुआ है।
सर, पलायन को लेकर आपने कहा कि जिस व्यक्ति को रोजगार मिलता है पलायन करता है, लेकिन आंकड़े कहते हैं कि कोरोना काल में जितने लोग यहाँ पर वापस आए हैं तब जाकर पता लगा कि आखिर लोहाघाट से कितना पलायन हुआ है।
अब देखिए वो जो वहाँ बाहर गए हैं वो उनका स्थायी पलायन नहीं है, वो केवल रोज़गार के लिए गए, उनका परिवार यहाँ है, वो केवल कुछ समय के लिए जाते हैं और अपने सीजन में जब कृषि कार्य होते हैं तब घर आ जाते हैं।
सर, लेकिन रोजगार की व्यवस्थाएं यहाँ क्यों नहीं हो पा रही हैं?
यहाँ भी हैं, ऐसा नहीं है, यहाँ भी हैं, लेकिन कुछ लोग कृषि पे आधारित हैं, कुछ लोग पार्ट टाइम के लिए वहाँ जाते हैं। जो स्थायी यहाँ से पलायन करता है वो सरकारी रोजगार वाला, चाहे उसका लड़का आर्मी में चले जाए, शिक्षा में, किसी भी विभाग में चले जाए, सबसे पहले वो पलायन करता है। और सबसे ज़्यादा जिम्मेदार अगर आप कहते हो कि बेरोजगारी के कारण आदमी बाहर जाता है, ये नहीं है। जिसको रोजगार मिलता है वो सबसे बाहर जाता है। मेरा सबसे हटके थोड़ा तर्क है।
चलिए, तर्क भी जनता कितना सह पाती है, कितना समझ पाती है, ये देखने वाली बात है। कुछ महिलाएं मौजूद हैं। मैम, नाम आपका?
हाँ, मेरा नाम सोनिया है।
मैम देखिए, यहाँ पर जितने लोग हैं उन उनका ये कहना है कि यहाँ पर कोई दिक्कतें नहीं है, जनप्रतिनिधि जितने मौजूद हैं उनका कहना है। हम लोग ग्राउंड पर गए और उन औरतों से बात की है जो पानी भरने के लिए दूर दराज जाती हैं, उन महिलाओं से बात की है जिनको बहुत परेशानियां झेलनी पड़ी हैं। तो ये विचारों में इतना बदलाव क्यों है यहाँ पर और उन क्षेत्रों में लोहाघाट के जहाँ पर महिलाएं वाकई परेशान हैं? क्या सरकार वाकई महिलाओं के लिए इतना कुछ कर रही है?
हाँ मैम, जहाँ तक सरकार की बात है वो तो कहीं ना कहीं पक्ष विपक्ष तो हमेशा लगा ही रहता है। अगर आ, आ, कुछ खूबियाँ हैं तो खामियाँ भी हैं ही, तो हम एक ही तरफा नहीं देखेंगे। तो अगर कहीं आ, महिलाओं के बारे में अगर हम बात करें तो काफ़ी विकास हुआ है। अब वो कई चीज़ें हैं जो नहीं मद्देनज़र हुई हैं, लेकिन हाँ धीरे धीरे विकास हो रहा है, ऐसी बात नहीं है।
मैम, जो शहरी क्षेत्र है वहाँ पर महिलाएं एक्टिव नजर आती हैं, पॉलिटिकली भी एक्टिव हैं और जागरूक भी हैं, लेकिन जब हम गांव की महिलाओं से बात करते हैं तो वो कहती हैं कि आ, हमें नहीं पता क्या हो रहा है, हमें नहीं पता कि कितना विकास हुआ है। तो ये जागरूकता की कमी वहाँ क्यों है आखिर?
हाँ मैम, इसका एक कारण ये हो सकता है ना कि जैसे कि मेन तो खैर शिक्षा ही है, लेकिन अब यही होता है ना कि हम जिस क्षेत्र में रहते हैं हमारी जो एक्टिविटी है, हमारी मानसिकता वैसी ही हो जाती है। अगर हम शहरों में रह रहे हैं तो हमारी मानसिकता शहरों की जैसी होगी, अगर हम ग्रामीण क्षेत्रों में रह रहे हैं तो हमारी मानसिकता ग्रामीण जैसी होगी। मीन्स कि हमें कृषि में अपना ध्यान लगाना है, हमें घर गृहस्थी, पशुपालन वगैरह वगैरह। अगर हम जहाँ शहरों की बात करेंगे तो हमें एजुकेशन है, अपनी फिटनेस पे ध्यान देना है, हर चीज़। तो इसलिए बस यही एक अंतर मुझे नज़र आता है और ऐसा कुछ है नहीं। हाँ यस मैम।
चलिए और कुछ महिलाएँ हैं उनसे भी जानने की कोशिश करते हैं। अ, मैम नाम आपका?
I am Mrs Murari.
Ma'am देखिए यहाँ पर बहुत सी महिलाएँ थी जिनका ये कहना था कि बहुत विकास हुआ है, हालाँकि कुछ लोगों का ये भी कहना है कि महिलाओं के लिए परेशानियाँ बहुत ज़्यादा है क्योंकि यहाँ पर स्वास्थ्य सुविधाएँ कम है और सड़कों से दूसरे अस्पतालों तक जाना बहुत मुश्किल है। तो आपको लगता है इस क्षेत्र में विकास की संभावनाएं बहुत है लेकिन किया नहीं जा रहा है?
Yes yes बिल्कुल सही बात है।
तो आपको क्या लगता है कि महिलाओं के लिए सरकार को क्या कुछ कदम उठाने चाहिए?
अच्छे हॉस्पिटल खोलने चाहिए, डॉक्टर्स हैं लेकिन आते हैं उनका ट्रांसफ़र हो जाता है, ज़्यादा रुकते नहीं हैं यहाँ पे। आप कुछ पॉलिटिकल
लेकिन यहाँ जितने जन जनप्रतिनिधि जुड़े हमारे साथ उनका कहना है कि नहीं महिलाओं को कोई दिक्कत नहीं है, सब विकास है, सब कुछ बहुत बेहतर है, ऐसा क्यों?
नहीं पहले से काफ़ी विकास हुआ है, पहले से काफ़ी विकास हुआ है, पर अभी भी है कमियाँ धीरे धीरे हो रही हैं। वर्मा जी ने काफ़ी अच्छा काम किया है।
ठीक है, चलिए और जो महिलाएं मौजूद हैं उनसे जानते हैं। मैम नाम आपका?
हाँ मैं मिसेस गीता पुनेठा।
अ, मैम देखिए यहाँ पर जिस तरह से विकास की बातें की जा रही है, हम ग्राउंड पर भी गए हैं, हमने देखा कि जो कुछ महिलाएं थी वो अ, बाल्टी लेकर बैठी हुई थी, पानी का इंतजार कर रही थी। पेयजल की समस्या बहुत बड़ी समस्या यहाँ बनती जा रही है, उस समस्या को लेकर आपका क्या कहना है?
हाँ ऑफ कोर्स पानी की समस्या तो बहुत ही मैम मतलब सबको मतलब अपना घर परिवार को छोड़ के मीन्स वो पानी भरने के लिए फर्स्ट एक्स्ट्रा टाइम उनको निकालना पड़ता है। तो इसके वजह से मतलब थोड़ा पानी मतलब जो ड्रिंकिंग वाटर है उसको मतलब थोड़ा अच्छी तरह से कहीं से सप्लाई हो जाए तो मतलब सभी के लिए अच्छा होता है ना। इसमें से
महिलाओं के लिए क्या आपको लगता है कि जो महंगाई जिस तरह से बढ़ी है, आप लोगों की थाली से स्वाद कम हो गया है और महंगाई का असर आपकी रसोई पर पड़ा है?
महंगाई तो ऑफकोर्स मैम महंगाई तो बहुत ही बहुत ही ज़्यादा बढ़ा है मैम। इसके वजह से बहुत चीज़ में हम अवॉइड करते हैं बहुत सारी चीज़ों को कि हम इसको ले ना ले तो इस तरह की चीज़ दिक्कतें बहुत आ रही है।
महंगाई को लेकर आपकी राय क्या है मैम?
मैम महंगाई तो इतनी बढ़ गई ना हमको बहुत ही सोचना पड़ता है। जैसे पहले होता था कि हम सब चीज़ ले लेते थे। अब क्या है अगर ये लेना है तो ये नहीं लेना कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। तो इसलिए ऑफ़ कोर्स कि बढ़ी गई है महंगाई।
तो गरीब की थाली से जो है दाल गायब है और अमीर की थाली से तो स्वाद गायब हो गया है। कुछ और लोग मौजूद हैं। अ, मैम नाम आपका?
अनीता फर्त्याल।
अ, मैम देखिए अभी पहाड़ों की राजनीति के बारे में अगर बात की जाए तो अ, लगातार जो पार्टी यहाँ पर अ, राज कर रही है उस पार्टी को लेकर कोई खुश नजर आ रहा है, कोई नाखुश नजर आ रहा है, आपकी राय क्या है?
मेरा भी यही राय है कि यहाँ मिला जुला असर है, लेकिन अगर हम उसको देखें कि तरक्की और जो इम्प्रूवमेंट हुआ है वो हुआ है काफ़ी पहाड़ में। बस अभी जैसे हम देख रहे हैं बरसात का टाइम हुआ तो रोड बिल्कुल, तो हमें जो जर्नी दो घंटे में होती थी वो साढ़े तीन तीन घंटे चार घंटे लग जा रही है। तो जो कुछ जो बेसिक हमारे हैं, जो हमारी ज़रूरत है वो पूरा करना बाकी है, जैसे पानी, स्वास्थ्य और रोड, बिजली।
अ, मैम देखिए पलायन एक बहुत बड़ा मुद्दा यहाँ पर बना हुआ है और आंकड़े कहते हैं कि कोरोना काल के दौरान जितने लोग वापस आए हैं यहाँ से बहुत पलायन हुआ था, लोग वापस आए और अब वापस शहरों का रुख कर रहे हैं, भले ही उनको बहुत कुछ झेलना पड़ा शहरों में। तो वो पलायन का मुद्दा, आपके बच्चों के लिए रोजगार का मुद्दा, इस मुद्दे को लेकर आपकी राय क्या है?
मैम ये मेरी राय तो यही है कि अगर जब तक हमारा अपना कोई you know बच्चों के मतलब जो लघु उद्योग हैं हमारे, जो जैसे बच्चों की कृषि है हमारा यहाँ पर पोल्ट्री फार्म है, अगर जब तक बच्चों को कुछ स्वर स्वरोजगार वाली योजनाएं नहीं बताई जाएंगी तो ऑब्वियसली पलायन तो होगा ही। बच्चे पढ़ाई, हमारे मोटो होता है पढ़ाई लिखाई करें और बच्चे जॉब के लिए बाहर चले गए, तो वो तो कोरोना टाइम में वापस आ गए अलग बात है, अदरवाइज़ मोस्टली ये होता है कि जाते ही जाते हैं। तो इससे हमारे यहाँ पर बहुत स्वरोजगार की कुछ योजनाएँ नहीं हैं।
तो देखिए यहाँ पर स्वरोजगार की जो संभावनाएँ हैं उनको भी सरकार को तलाशना होगा, उसके बाद ही यहाँ पर कुछ हो सकता है। कुछ युवा मौजूद हैं, आपका नाम?
हरी जोशी।
आ, आपको क्या लगता है कि युवा होने के नाते आगे आने वाले भविष्य में आपके लिए लोहाघाट पे संभावनाएं हैं, रोजगार मिलेगा, जॉब मिलेगी या आपको बाहर जाना पड़ेगा?
मैम देखिए, इन्होंने अभी रोज़गार के मामले सरकार ने तो बहुत ढिलाई बरती है। युवाओं के लिए कोई रोज़गार तो रखा नहीं है। सरकारी नौकरी पे इन्होंने आए दिन लगातार रोक लगाई जा रही है, फॉर्म फीस माफ़ करने माफ़ कर दी, लेकिन उसके बाद भी कोई उसके बाद कोई एग्ज़ाम नहीं नहीं निकाले गए हैं यहाँ पे। युवाओं के लिए कोई पहाड़ में आपको पता है कि स्वरोजगार के नाम पे क्या होता है यहाँ पे। भेड़ पालन, बकरी पालन इस एरिया में तो कोई फ़ेमस है नहीं, वो मुनस्यारी साइड को फ़ेमस है, तो आप यहाँ क्या कर सकते हैं। सरोज ऐसे लोहाघाट में अगर नगर पंचायत अध्यक्ष की बात हो तो लोहाघाट को वैसे उन्होंने बहुत अच्छा बना रखा है और सब सुविधा यहाँ पे। लेकिन देखिए यहाँ पे ज़मीन की बहुत किल्लत है, यहाँ कोई पार्क नहीं है, मतलब कोई ग्राउंड नहीं है, खेल मैदान नहीं है यहाँ पे। अब वो ज़मीन ही नहीं है तो खेल खेल मैदान कहाँ से होगा। और युवाओं के रोज़गार की एक सरकारी नौकरी पे टिका होता है पहाड़ का युवा। बाकी आर्मी एक ऐसा क्षेत्र जिससे यहाँ के परिवारों को वो एक राहत मिली आर्मी के तरह, आर्मी के ज़रिए। आर्मी के ज़रिए क्या है कि हर घर से एक आर्मी में है तो उससे ऐसा लगता है कि थोड़ा कंट्रोल है सिचुएशन। अगर आर्मी ना हो तो यहाँ पे कोई कंट्रोल की स्थिति बनेगी। युवा प्लान ही कर रहा है, ले देखिए अगर आर्मी नहीं होता तो सीधे क्या करता है, होटल को चल देता है या बाहर बाहरी प्रदेशों को दौड़ लगाता है। लेकिन ऐसा और सरकारी नौकरी अगर नहीं मिलेगी, अगर कंटिन्यू नहीं आएगी, लगातार नहीं आएगी, तो हमेशा युवा को यहाँ पे दिक्कत ही झेलनी है मैम।
आप युवा हैं और आपका नजरिया यहाँ पर जो और लोग हैं उनसे अलग जरूर होगा, आपके पेरेंट्स से अलग होगा। तो जो बाकी लोग हैं जिनको अनुभव है उनका ये कहना है या वो कहने से कतराते हैं कि उनका कहना है कि नहीं नहीं हम संतुष्ट है, जो हो रहा है ठीक है, सरकार कर रही है, अपनी तरफ से मेहनत कर रही है। आपका नजरिया क्या उससे थोड़ा अलग है?
नहीं मैम, वो हो सकता है वो एक विचारधारा से प्रभावित हों या फिर उनको कोई निजी फ़ायदा हो रहा हो, लेकिन आप भी देख रहे हैं कि क्या युवाओं की स्थिति बनाई गई है यहाँ पे राज्य में। देखिए नेता खाली हमें क्या दे रहे हैं, वो जुमले दे रहे हैं बस जुमले। और लास्ट कहेंगे अभी बाईस हज़ार बाईस हज़ार पद हैं, आप बताइए बाईस हज़ार पे कब विज्ञापन जारी हुए और आएंगे भी नहीं आएंगे, नहीं आएंगे। अभी भर्ती डाल डाल दी इन्होंने, अब ये आएगी चार साल बाद आएगी, पूरे पाँच साल बाद। फिर उसके बाद कोर्ट कोई कोई भर्ती आ रही है तो दौड़ लगा दे रहे हैं कोर्ट को। तो ऐसा ही है यहाँ पे। और तो बाकी विधायक जी का आप देख ही रहे हो काम वाम।
वर्तमान विधायक जो है उनके काम को लेकर आपकी राय क्या है? बहुत से लोग बोलने से कतरा रहे हैं, तो मुझे लगता है कि युवा होने के नाते आप बता सकते हैं कि अच्छा काम कर रहे हैं या बुरा काम कर रहे हैं?
देखिए आप देखिए इंफ्रा इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो गांव में रोडों का वही हाल है। अभी बिटुमिन रोड हो जानी चाहिए थी, जहाँ तक भारत को सत्तर साल हो गए हैं आज़ादी के, तो हर गांव तक शायद बिटुमिन रोड हो जानी चाहिए थी। गांव में आप देखिए खेल खेल के नाम पे क्या है, अभी अभी आप हाल का देखिए, अभी क्या था, खेल महाकुंभ था। खेल महाकुंभ पे आप आप अगर धरातल पे जाएंगे खेल महाकुंभ पे तो आपको कोई सुविधा नहीं मिलेंगी। खाली आ रहे बच्चे गांव से और जा रहे हैं वहाँ पे, भीड़ और उनके लिए खाने की व्यवस्था नहीं, रहने की व्यवस्था नहीं, और इनको ओलंपिक में मेडल चाहिए। ऐसे कैसे ओलंपिक में मेडल मिलेगा? अभी यहाँ पे हाल ही में क्या था, रैकेट बैडमिंटन प्रतियोगिता चली थी, वहाँ पे ना आयोजन करता है ना कोई है, आपस में ही गुटबाजी हो रही और रैकेट खेल के चल दे रहे हैं। मतलब हम जय फील्ड गए, वहाँ भी वही हाल है।
युवाओं के लिए कुल मिला के यहाँ पे कोई सुविधाएँ नहीं है और सभी विधायक जाएँगे, कौन से विधायक ने यहाँ एक भी बार सदन में मुद्दा उठाया उसके लिए, युवाओं के लिए कि रोज़गार नहीं है, पहाड़ में कैसे रोज़गार को लाया जाए, कैसे बढ़ाया जाए, किसी भी नेता ने इस बारे में कुछ नहीं कहा। आप देखिए, आप कोई भी सदन की आप एक में कि जहाँ पे ऐसा मुद्दा उठाओ कि बेरोजगार लाओ उत्तराखंड में, कहीं पे नहीं लाया जाएगा।
लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तो नारा देते हैं कि बेरोजगारी खत्म कर दी गई है, हर घर नल और जल की योजना की बात की जाती है, लेकिन यहाँ हमने स्थानीय लोगों से बात की तो वो मुद्दे नजर नहीं आए और आप भी मुझे लगता है कि इससे सहमत हो।
बिल अरे मैम, हर घर नल पहुँचा क्या करोगे, पानी के स्रोत ही नहीं है। स्रोत से खाली नल लगा के वहाँ पे लगा देने से पानी नहीं, पानी नल को वो है क्या, वो क्या कहते हैं, अला अलाउद्दीन का वो क्या कहते हैं उसको, चिराग झुकिना है कि वो खोलोगे तो पानी अपने आप ही बहने लग जाएगा। तो खाली नल लगा के नहीं होगा ना, उसके लिए स्रोत ढूंढो, स्रोत लगा के फिर पानी लाओ वहाँ से, जहाँ से लिफ्ट करना वहाँ से लिफ्ट करोगे तब जाके पानी आएगा ना। मैं मैंने भी इंजीनियर मैं इंजीनियरिंग करी है मैंने दो साल पेयजल निगम में, तो मुझे वो कॉन्ट्रैक्ट बेस ही करी है, लेकिन उसके बाद भी
चलिए आप यहीं पर मेरे साथ खड़े रहिए। देखिए एक तरफ मेरे साथ यहाँ पर युवा मौजूद हैं और एक तरफ एक ऐसे व्यक्ति मौजूद जिनको शायद बहुत अनुभव होगा। सर नाम आपका?
गिरीश चंद्र शर्मा।
आ, सर देखिए यहाँ पर जो युवा हैं उनकी विचारधारा शायद यहाँ के लोगों से काफी अलग है। मैं जानना चाहती हूँ कि आपका अनुभव क्या कहता है कि इतने वक्त में किसी सरकार ने लोहाघाट में विकास किया और वर्तमान विधायक क्या कर रहे हैं?
अब इसमें क्या बता सकता हूँ, जो हमारे नगर पंचायत अध्यक्ष हैं, उनने तो जितनी उनकी ड्यूटी बनती है उससे भी ज़्यादा काम करके दिखा दिया। जो आज तक किसी ने सोचा तक नहीं था, जिसने कोई देखा तक नहीं था, वो काम उनने किया है। और विधायक के बारे में मैं नहीं कह सकता हूँ, विधायक के टाइम पर मैं यहाँ नहीं था, अभी देख रहा हूँ, अभी इलेक्शन का दौर चल रहा है।
अभी इलेक्शन के दौर के दौरान ही जब चुनावी यात्राएँ चल रही हैं सर, रोड टूटी हुई है, पेयजल की समस्या है, स्वास्थ्य की सुविधाओं का अभाव है।
पेयजल की समस्या सबसे बड़ी है यहाँ, वो इसलिए है कि जो पालिका अध्यक्ष, जो नगर पंचायत अध्यक्ष हैं, उनके लेवल में वो चीज़ नहीं है। ये जाएगी मंत्रालय में, तब लोहाघाट में पानी का पूरा होगा, नहीं तो नहीं हो सकता।
नहीं, अगर सर विधानसभा की बात की जाए तो इस विधानसभा में आपको क्या लगता है कितना विकास हुआ? अभी तो आप देख रहे हैं रोड्स की हालत।
विधानसभा का विकास हो रहा है, लेकिन ऊपर ऊपर लेवल पर और नीचे गरीब जनता, जो गरीब लड़का जो भूखा बैठ रहा है, कागजों में तो बहुत बड़ा बता रहे हैं कि हमने ये कर दिया वो कर दिया। मेरे साथ कोई चल के दिखाए मेरे गांव में, मैं बताऊंगा ये बच्चा भूखा बैठा हुआ है, उसको उसको कौन खिला रहा है? खाली कागज में बन रहा है ये खिला दिया वो कर दिया, ये से नहीं बात बनेगी। जो ग्राउंड हम तो प्रैक्टिकल देख रहे हैं अपने ग्राउंड में, मैदान में देख रहे हैं हम।
तो आपको लगता है जो वर्तमान विधायक हैं उन्होंने ज्यादा अच्छा काम किया है उससे पहले जो सरकार थी उसने?
विधायक कर रहे हैं, अच्छा काम कर रहे हैं। पहले वाले तो मैं नहीं जाना, मैं दिल्ली का रहने वाला हूँ वैसे मेरा।
चलिए ठीक है, ये आपकी राय है और इनका कहना है कि वर्तमान विधायक अच्छा काम कर रहे हैं। युवा होने के नाते आपकी राय क्या है?
बिल्कुल नहीं। विधायक के मामले में मैं कह सकता हूँ कि कोई अच्छा काम नहीं कर रहा, लेकिन आप नगर पंचायत अध्यक्ष को देखा जाए तो अगर नगर पंचायत के एक स्तर पे देखा जाए तो यहाँ पे बहुत बढ़िया काम हुआ है। आपको पक्की रोड है, आपको हमें आप किसी भी गली में चल जाइए आपको इंटरलॉकिंग टाइल मिलेंगी, साफ सफाई जैसी लोहाघाट कोई कल्पना कर नहीं सकता था साफ सफाई मामले में, आपको कहीं भी रोड में कूड़ा नहीं मिलेगा, मतलब कहीं भी कूड़े के ढेर नहीं मिलेंगे। प्रतिदिन गाड़ी आती है, पानी के भी अपने स्तर से वो पानी के लिए भी कर रहे हैं। मतलब कोई भी समस्या हो तो आप नगर पंचायत के पास जाइए, आपको हमेशा सुनी जाएगी, कभी उस पर कोई रोक नहीं होगी। मतलब आप।
सर, मैंने यहाँ एक चीज़ देखी है कि जो वर्तमान विधायक हैं उनके काम को लेकर जो युवा है वो तो खुलकर बोल रहा है, लेकिन जो अनुभव वाले लोग हैं वो नहीं बोल रहे हैं। ऐसा क्यों है? ये इतना कतराना क्यों है?
अब युवाओं के दिल में वैसे ही आ रहा होगा तो हमारे दिल में ऐसे ही आ रहा है। अब क्या बताएं, दूसरे के आत्मा हम कैसे बता सकते हैं उसकी क्या आत्मा क्या बोल रहा है, वो क्या चाहता है। युवा का जो अपना विचार है उनने अपने विचार रखे, हम अपने विचार
तो यहाँ जो ये युवा हमारे साथ मौजूद हैं इनमें काफी आक्रोश है रोजगार को लेकर, क्या बराबर आपके अंदर
करा, उसको देखा होगा तो तभी कह रहा होगा।
आपका क्या कहना है रोजगार को लेकर? आपने तो इतने साल बता दिए, आप यहाँ आते रहते हैं।
तो न तो रोजगार की दौड़ में हूँ, और तो मैंने जितना रोजगार करना था उसको कर दिया, अब मैं घर में बैठा हुआ हूँ। तो देख रहे हैं भाई युवा वैसे रोजगार के बिना परेशान काफ़ी ज़्यादा ही हैं वैसे तो। ऐसा नहीं, थोड़ा बहुत देखना चाहिए। जैसे आपने सरकार ने चलाया है, पढ़े लिखे बच्चे को पैसा दे रहे हैं, अपना को रहे वो कर तो रहे हैं सब कुछ, लेकिन धरातल पर नहीं आ रहा है।
जी सर, स्वरोजगार को लेकर भी यहाँ पर कुछ लोगों ने हमसे कहा कि संभावनाएं बहुत है और लोग सोचते नहीं है, उस पर आपकी राय क्या है?
लोग सोचते हैं, संभावना क्यों नहीं है, संभावना है, लोग सोचते हैं, लेकिन उनको कोई ऊपर उठाए तो सही, उनको कोई ऊपर उठाए, ये बच्चा ठीक कह रहा हो, अगर इसको अगर इसको अपना स्वरोजगार करने के लिए उसको अगर रकम मिल जाएगी वो करेगा। फिर उसके माँ बाप भी हैं, उसके बाल बच्चे भी, वो पढ़ा लिखा भी है, उसको तो मिलना चाहिए। तो अब ट्राई किया या नहीं किया वो उसकी इच्छा है।
तो यहाँ पर देखिए युवा और अनुभव वाले शख्स दोनों मेरे साथ मौजूद रहे और यहाँ हमने जनता से पूछने की पूरी कोशिश की कि आखिर उनके मुद्दे क्या है। हालांकि कुछ लोगों ने बताया और कुछ लोगों ने बताने से पहले ही ये कह दिया कि हम तो संतुष्ट हैं, भले ही बाद में माना कि यहाँ बहुत से मुद्दे हैं जिनको उठाना अभी ज़रूरी है, लेकिन कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो यहाँ की जनता ये कहती है कि विकास हो रहा है, कुछ जगहों पर जिला पंचायत अध्यक्ष कर रहे हैं और प्रतिनिधि कर रहे हैं, लेकिन बाकी जगहों पर विकास नहीं हो रहा है। रोड्स टूटी हुई हमने देखी, हमने ये भी देखा कि लोग ये कह रहे हैं कि उनको पानी नहीं मिल रहा है, लाइट नहीं मिल रही है, लेकिन रिपोर्ट कार्ड जब कागजों में पेश किया जाता है, आंकड़े दिखाए जाते हैं तो बहुत कुछ होता है, यानी कि ऊपरी काम बहुत होता है। लेकिन आने वाले विधानसभा चुनाव के लिए नेताजी ये सुन ले कि हमारी इस यात्रा पे ये साफ हुआ है कि ये रिपोर्ट कार्ड कागजों में जरूर है, लेकिन धरातल पर उतना उतर नहीं पाया है जितना कि दावे और वादे किए जाते हैं। फिलहाल के लिए मेरे साथ इतना ही, आप देखते रहिए प्रतिपक्ष संवाद। नमस्कार।